पठान साहब आप मुस्कुरा रहे हैं।
आ, आ, आप
अब अब कोटा बंद हो रहा है, 12% तेलंगाना का, 4% कर्नाटक का, यही मुद्दा रहेगा क्या 2024 के चुनाव का?
हाँ तो आपने बात की ना।
और यही एक मुद्दा है जिस पर पूरा विपक्ष साथ आ पाएगा?
देखिए नविका जी, अभी आपने कहा मैं मुस्कुरा रहा हूँ, बिल्कुल मुझे मुस्कुराना आ रहा है इस बात पर कि देखिए समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता को भी बदलता है रंग आसमान कैसे कैसे। मुसलमान रिजर्वेशन का आपने सवाल किया तो किस तरह से काट गई, यही तो है ना इनकी नीति, मुसलमानों को स्टेज से भी धक्का मार दिया जाता है। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि बीजेपी और समाजवादी तो एक ही सिक्के के दो पहलू है, इनको भी समाजवादी को भी मुसलमानों के वोट तो चाहिए, लेकिन रिजर्वेशन की बात आई तो ये पल्ला झाड़ दिए। अब मैं कहूँगा अमित शाह जी ने तेलंगाना के अंदर जाकर कहा कि हम अगर सत्ता में आ गए बीजेपी तो हम मुसलमानों का रिजर्वेशन हटा देंगे, मुस्लिम वर्ड यूज़ किया। मैं बताना चाहूँगा कि मुसलमान रिलीजन की बुनियाद पे रिजर्वेशन नहीं ले रहा, जो मुसलमान का ओबीसी कैटेगरी है, जो सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड है, उस बुनियाद के ऊपर उसको चार परसेंट रिजर्वेशन मिलता है। अभी अमित शाह जी पढ़ के नहीं आते, इसलिए इनको समझाना पड़ेगा कि कितने कमीशन के रिपोर्ट है, कृष्णन कमीशन का रिपोर्ट है, वहां पर सुधीर कमीशन का रिपोर्ट है, जिन्होंने कहा कि मुसलमान जो सोशली एजुकेशनल इकोनॉमिकली बैकवर्ड है उसको रिजर्वेशन मिलना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर स्टे दिया, रिजर्वेशन मिल रहा है, तो कहां से असंवैधानिक बात ये हो गई। बात नंबर दो, अभी आप खुद देखिए कि रिजर्वेशन तो महाराष्ट्र के अंदर बीजेपी की सरकार है, बीजेपी की सरकार ने कहा कि पांच परसेंट रिजर्वेशन एजुकेशन में देना चाहिए। अरे उच्च न्यायालय का फैसला है मुंबई की हाई कोर्ट का, तब भी ये लोग रिजर्वेशन नहीं दे रहे। तो मुसलमानों से इतनी दुश्मनी क्यों है आपको? खास तौर से पासमंदा मुसलमानों से बीजेपी को इतनी नफरत क्यों है? मोदी जी तो कहते हैं कि जाइए पासमंदा मुसलमान के पास, उनसे मिलिए, उनसे मुलाकात करिए, और यहाँ आज पासमंदा मुसलमान चाहता है कि उसका बेटा पढ़ लिख के डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर बने, एक दिन नाविका जी की तरह एक बड़ा एंकर भी बन जाए देश का, मगर नहीं, ये लोग को उसका रिजर्वेशन हटा देना है। सुनिए, वारिस पठान अपने बेटे के लिए रिजर्वेशन नहीं मांग रहा, वारिस पठान रिजर्वेशन का डिमांड उन लोगों के लिए कर रहा है कि जिन माँ बाप के अरमान है कि हमारा भी बच्चा पढ़ लिख कर देश का एक बड़ा नागरिक बने, देश का एक पक्का सच्चा डॉक्टर, लॉयर, इंजीनियर बन के नाम रोशन करे देश का। और क्यों मुसलमान से नफरत? मैंने हमेशा कहा नाविका जी, मेरी असेंबली की स्पीच आप उठा के देख सकते हो, मैंने स्पीच में कहा था कि मुसलमान एक देश अगर एक झाड़ है, झाड़ के अंदर पत्ते हैं, मुसलमान इस झाड़ की जड़ है, आप जड़ को मजबूत करिए, पेड़ मजबूत होगा, फल अच्छे आएंगे। मगर नहीं, यहां तो अपना काम बनता, बाहर में जाए जनता। किस किस तरह से आप हटाएंगे रिजर्वेशन को, चलिए बताइए मुझे।
वारिस पठान जी, वारिस पठान जी, ईडब्ल्यूएस कोटा अगर होता, यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का कोटा होता, गरीब गरीब लोगों का कोटा होता, तो पिछड़े हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सबको कोटा मिलता।
ओबीसी कैटेगरी के अंदर रिजर्वेशन दिया है, आप रिलीजन के बेसिस के ऊपर बात कर रहे रिजर्वेशन हटाने का। जी
अब आप हैं कि आपको चाहिए सिर्फ रिलीजन बेस्ड कोटा, धर्म के आधार पर कोटा, और यही है कि, कि राम रामनवमी हो, रामनवमी हो तो पत्थर चलेंगे, लेकिन इफ्तारी हो तो सब मिल बांट के बैठेंगे।
नहीं, गलत गलत, मैं तो बोल रहा हूं धर्म के आधार पर रिलीजन बेस्ड रिजर्वेशन नहीं मांग रहे नाविका जी, रिलीजन के बेसिस पे रिजर्वेशन नहीं मांग रहे।
सवाल तो इस बात पे भी पूछा जाएगा ना, ममता जी से भी पूछा जाएगा, कांग्रेस पार्टी से भी पूछा जाएगा कि भाई रामनवमी से क्या दिक्कत है, ये भी तो सवाल पूछा
नहीं, गलत
झूठ है, झूठ है,
जाएगा। और सुब्राष्ट्रा
नहीं नहीं नहीं,
झूठ है नाविका जी।
जी, सुब्राष्ट्रा जी, मैं ये पूछना चाहती हूं, 2024 में एक ऐसा कौन सा फैक्टर है जो सारे विपक्ष को साथ ला सकता है?
कौन रिलीजन के बेसिस पे रिजर्वेशन मांग रहा है चलिए बताइए। हम रिलीजन के बेसिस पे तो रिजर्वेशन मांग ही नहीं रहे, हम तो आर्थिक स्थिति के नाम के ऊपर रिजर्वेशन मांग रहे हैं जो ओबीसी है उसका।
क्योंकि बीजेपी जिस तरह से अपने पत्ते खेल रही है, उन्होंने सीधा साफ कर दिया है। एक तरफ योगी आदित्यनाथ गरज रहे हैं माफिया को लेकर, दूसरी तरफ अमित शाह जी कह रहे हैं कोटा हटा दो, मुस्लिम कोटा हटा दो, धर्म के ऊपर कोई कोटा नहीं होगा। क्या यही एक मुद्दा है जिससे ये सारे इकट्ठे आ जाएंगे?
नविका जी, आपने प्रश्न थोड़ा टफ पूछा है। अगर आपने अगर आपने ये पूछा होता कि किस आधार पर विपक्ष हारने वाली है 2024, तो मेरे लिए व्याख्या करना ज्यादा आसान थी। लेकिन अब आपने बहुत स्ट्रेटेजिक सवाल पूछा है कि आखिर विपक्ष किस किन मुद्दों पर साथ आ सकती है, किन मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी को आज की डेट में चैलेंज किया जा सकता है। मेरा हमेशा से मानना रहा है कि रीजनल पार्टीज और रीजनल पॉलिटिक्स नेशनल पॉलिटिक्स पे भारी पड़ सकती है अगर रीजनल पार्टीज अपना ईगो थोड़ा थोड़ा कम करके और जो नेशनल ऑपोजिशन की जो भी पार्टीज हैं अगर वो अपना ईगो थोड़ा कम करके एक नेगोशिएशन टेबल पे बैठे और अपनी अपनी चुनावी हैसियत के अनुसार सीटों पे बंटवारा, सीटों का जो बंटवारा हो वो हो, नेगोशिएशंस हो वो हो, तब तो मुझे विपक्ष का कोई फ्यूचर दिखता है। आ, लेकिन ये करना बहुत मुश्किल है क्योंकि कांग्रेस पार्टी की अगर हम बात करें तो कांग्रेस पार्टी चाहे वो तेलंगाना में हो, चाहे वो दिल्ली में हो, या वो बिहार में हो, या वो छत्तीसगढ़ में हो, वो हर जगह वही वर्चस्व चाहेगी जिस वर्चस्व के साथ आज वो राजस्थान की सरकार में है या छत्तीसगढ़ की सरकार में है। और ये संभव नहीं है क्योंकि अगर आप तेलंगाना पॉलिटिक्स की बात करें तो आपको AIMIM को सीट उतनी देनी पड़ेगी जितने की वो हकदार है, लेकिन क्या कांग्रेस वो सीट सीड करने को तैयार है? ये ये एक एक बड़ा प्रश्न है। दूसरा प्रश्न मुझे लगता है कि जो वारिस पठान जी ने जो बहुत घुमा फिरा करके बात कही, मैं बहुत स्पष्ट बात कह देती हूँ। देखिए, मामला हिंदू मुसलमान ही रहने वाला है। सिंपल रीजन इसका ये है कि आप ओबीसी पॉलिटिक्स की बात करें, एससी एसटी पॉलिटिक्स की बात करें, लेकिन अगर आपको पॉलिसी वाइज एक स्टैंड लेना हो तो क्या आज वारिस पठान कह सकते हैं कि मैं चाहता हूं कि इस देश में जातिगत जनगणना और जो धर्म के आधार पर जो भी सेंसस होता वो सब कुछ बंद करवा दिए जाएं, हम अपने आप को केवल भारतीय के रूप में आइडेंटिफाई करें और केवल और केवल इकोनॉमिकली अपने आप को हम सेग्रीगेट करके देखें और उस हिसाब से रिजर्वेशन आज वारिस पठान जी कह दें?
इनकी जो पार्टी है जिसके नाम में ही ऑल इंडिया मुस्लिमीन है, उसका अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। तो ये हवाई बातें हैं, लफाजियां हैं कि हम चाहते हैं कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड लोग आगे बढ़े। एक्चुअली इस देश में नविका जी ये कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं चाहती। सभी पॉलिटिकल पार्टीज यही चाहती हैं कि कहीं से ब्राह्मण वोट उठा लिया जाए, कहीं से यादव वोट उठा लिया जाए, यादव मुस्लिम समीकरण को ठीक किया जाए और हमारी गाड़ी आगे बढ़ती चले। मुंह लब्बो लुआब यही है और इन चीजों से ऊपर उठ करके राजनीति हमारे देश में हो, मुझे नहीं लगता कि अभी एक लोकतंत्र के नाते हम इतने मैच्योर हुए हैं।
सही सही कह रही हैं आप सुब्राशा जी, और आपने आपने राजनीतिक स्तर पर ये स्टडी किया है, आप स्टडी के बेसिस पर कह रही हैं, ये सिर्फ देश की राजनीति देख कर नहीं कह रही हैं। और लोकेश जिंदल जी, मेरा आप।